प्यारे बच्चों आज के इस वीडियो में हम पढ़ाने जा रहे हैं कक्छा चार का परियावरन बुक पाठ बारा कहानी का सिसा क्या है अपना प्यारा घर तो घर सभी को प्यारा लगता है घर किसे लगता है ननी गुरईया को अंडे देने है ननी गुरईया है उसको क्या देने है अंडे देने है वह चाहती थी कि एक बढ़िया घोसला बनाए वह क्या चाहती थी एक बढ़िया घोसला बनाए जहां वह सुकून से अंडे दे सके ज और अपने बच्चे की सुरक्षित देखबाल कर सके गोसला बनाने के पहले उसने अन्य पक्षियों के गोसले को देखना जरूरी समझा सबसे पहले गोसला बनाने के लिए मुझे तुमारी सला चाहिए मैंने मदाद मांगा उसे ठीक गोसले को बढ़ियां बनाने में मेहनद करना तो बेकार ही है गुटकु दादा बोले कौतर बोले ठीक गोसले को बढ़ियां बनाने में मेहनद करना तो बेकार ही है क्योंकि ज्यादा से ज्यादा महिने भर के लिए ही गोसला की जरुरत रहती है क्या बोले वो महिने भर ही गोसला की जरुरत रहती है मेरी तरह कहीं भी चार तिन के जमाओ और काम चलाओ कवुतर क्या बोले कि मेरी तरह कहीं चार तिन का जमाओ और काम चलाओ यह अभी कोई ब पूसला बना लेंगे तो किसे होगा ननी ने सोचा और बिना कुछ कहे वहां से चली गई, ननी गोरिया वहां से चली गई, रास्ते में मिठ्धू मामा से मुलाकात हुई, किस से मुलाकात हुई, मिठ्धू मामा से मुलाकात हुई, मिठ्धू मामा मुझे एक सांदार घर बनाना है कौन बोली ननी गोरहिया किस से मिठ्धू मामा से मिठ्धू मामा मुझे सांदार घर बनाना है मेरी कुछ मदद करोगे क्या वो बोली कि मेरी कुछ मदद करोगे बनाती क्यों हो मेरी तरह कोई कोठर देख लो काता मिठु क्या वोले कि बनाती क्यों मेरी तरह कोठर देख लो नजी कोठर मैं जांकर देखा तो बाप रे बाप या घर है या अंदेरा अंदेर कुआ है तो देखिए सब चिणिया का विसेस्ता अलग-अलग तो सब का घर भी अलग-अलग होता है तो तोता का घुसला में क्या ननी कुरहिया अंडा दे सकती है? नहीं, तो देख करके उसको आस्चेरे लगा, वो बोली की तो लगता है कि अंदेर कुआ है? इसके बाद ननी बाया से मिली, किस से मिली? बाया से, बाप्रिवापिया घर के से, तो ननी किस से मिली? बाया से, बाया बोली मेरा घुसला बेसक सांदार है, बाया पक्छी क्या बोली? मेरा घुसलाम नहीं रह पाईएगा वेसे भी इसे खिंकियां तो है ही नहीं न नीन मन ही मन सोचा और दारजीन के पास पहुँची किसके पास पहुँची? दारजीन उस समय घांस के मजबूत रेसों से पत्तों को सील कर घुसला बना रही थी कैसे घुसला बना रही थी? पत्तों को सील कर घुसला बना रही थी सुई का काम अपनी नुकिली चौँच से ले रही थी और दारजीन चनियां बताया थे ना अप लोगो की सील कर घुसला बनाती है? बनाती है ना सुई का काम वो नोकिली चोंच से कर रही थी दारजिल गरों से ननी की और देखती हुई बोली तुम्हारे लिए मेरे जैसा घोसला बनाना तो संभावी नहीं है क्योंकि तुम्हारे पास मेरी जैसी चोंच नहीं है तुम बुलबुल पंडू की और कालू कोवे का गोसला देख लो उन्हें आसानी से बनाया जा सकता है तो ननी क्या हुआ बुलबुल का गोसला देखकर ननी बोली है तो कोई खास नहीं है और कोवे का गोसला देखकर इतना बड़ा गोसला कोवे का गोसला कैसे होता बड़ा गोसला था कैसे होता और ऐसा कंटीला और कठोर मेरे नाजुग बच्चे भला ऐसे घर में रहा घर में कैसे रहेंगे बोले कि इस तरह घर में मेरा बच्चा कैसे रहेंगे कंटीला जाड़ी से उबनाता गोसला कौन को हुआ लेकिन अब वह समय आ गया जब मुझे गोसला जल्दी बना लेना चाहिए सब के पास उसला लिया लेकिन किसी का सला काम किया कि उसका नहीं, देखिए सब चिणियां का विसेस्ता अलग-अलग है सब का गोसला अलग-अलग ढंग कराता है अब गोरईया तो ता गोसला मरा सकती है कि नहीं नहीं तो नहीं सोचने लगी, क्या करूँ, केसा गोसला बनाऊं नहीं सोच रही थी तभी तारों पर बेठा एक निलकंट बोला तुम तो अपने तरीके से ही घर बनाओ सबसे अच्छा सला कों दिया? निलकंट निलकंट ही ननी चिणिया को सबसे ज़्यादा अच्छा सला दी उचित सला दिया, वही सबसे अच्छा गर होगा ननी ने वेसा ही किया और अपने घोसले में चार अंदे दिये ननी क्या किया अपने अनुसार जैसे वो जान रही थी वेसे अपने से घोसला बना ली और अपने घोसले में कितना अंडा दिये चार अंडे दिये अंडों को सेने के लिए बेठी ननी को लगा किवा घोसला ही उसका सबसे प्यारा और अनुखा घर है देखिए जो अपना मन से अपने से सोई समझ करके काम किया जाता है वही काम सबसे अच्छा होता है और जदा अगर सब का सला लेने लगिएगा तो फिर वो काम अच्छा नहीं होगा तो किसका सला काम किया अंत में? निलकंठ का सला कुछ अच्छा हुआ लेकिन उसका भी का ना यही हुआ कि आप अपने अनुसार बनाईए दूसरों का सला के अनुसार बनाईएगा तो दिक्त होगा अपने दिमाग से काम लिया जो की सही हुआ हुआ ना कैसा लगा कहानी तो कोई भी चीजा काम अपने से करना चाहिए दूसरों के भरोसे रहेगा तो काम होगा क्या नहीं क्लैब कर दीजे चली दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सबस्क्राइब करें जे हिन जे भारत